Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market news के ऊपर। तो फ्रेंड्स अभी के टाइम पर मार्केट में जितनी बड़ी न्यूज़ दिखेगी सबको बारी बारी से कवर करते चलेंगे। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं मार्केट के सेंटीमेंट के बारे में। तो यहाँ आज के दिन मुझे लगता है तीसरा दिन हो गया और आपको लगातार जो मार्केट का फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की मीटर है वो थर्टीन पर देखने को मिल रही है, मतलब एक समान ही मार्केट में फियर और सेंटीमेंट बना हुआ है। तो चलो फ्रेंड्स ओवरऑल मार्केट कैप अभी के टाइम पर गिरावट है, ग्रोथ है, है तो कितनी परसेंट की उसे देखते हैं, उसके बाद से सारे न्यूज़ को कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें ओवरऑल मार्केट कैप की तो आप यहाँ पर देखो 1.24 ट्रिलियन है। वहीं अभी के टाइम पे बात करें गिरावट देखने को मिल रही है जो कि आपको लगभग सवा तीन परसेंट के करीब में है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं सबसे पहले वाले न्यूज़ के साथ में। तो यहाँ पर जो दुबई कपल है उन्होंने क्या किया है, तो टाई किया है, मतलब बंधन एक साथ जुड़े हैं नाता टू द मेटावर्स, मतलब मेटावर्स के जरिए। तो चलो फ्रेंड्स अब जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो सब कुछ समझ में आ रहा है, तो एक बार इसे पढ़ते हैं क्योंकि ये पहला बार मुझे लग रहा है इस तरह से कुछ हो रहा है। तो थोड़ा सा देखते हैं कैसे कैसे क्या क्या हुआ सब कुछ। तो यहाँ पर देखो जो दुबई बेस्ड आपको कपल है इन्होंने डिसाइड किया था अपनी शादी को लेकर कि ये मेटावर्स में मतलब शादी करेंगे। After legal problems stemming from their nationalities, जब इनके नेशनलिटीज़ के द्वारा जो लीगल प्रॉब्लम जो है वो आने लगे थे, इशूज बनने लगे थे, जो कि इन्हें इनको इनिशियली फोर्स्ड किए थे अपना बंधन बांधने के लिए, मतलब शादी करने के लिए जॉर्जिया में 2019 साल में। तो इस वेडिंग के बाद से कपल ने कहा कि they will use their own experience to help others, मतलब ये मेटावर्स वाली बात हो रही है कि मेटावर्स के अंदर में जो इन्होंने शादी किया है इससे इन्होंने कहा कि they will use their own experience, कि इन्होंने इन, ये खुद से अपना जो है एक्सपीरियंस करेंगे और इससे क्या करेंगे कि दूसरों को ये मदद करेंगे get married in the metaverse as well, कि दूसरे को भी जो लीगल तरह की नेशनलिस्ट वाली कंट्री कंट्री वाली जो अलग अलग तरह की प्रॉब्लम होती है उससे वो मेटावर्स में शादी कर सके। और इन्होंने सोचा कि हम खुद इसे एक्सपीरियंस करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ डिटेल्स प्रोवाइड की गई हैं, जैसे कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो लीगल ट्रबल्स थे रजिस्टरिंग की इनकी जो मैरिज की, उसके बाद से इन्होंने इस तरह का जो फैसला लिया, जैसे कि फ्रेंच नेशनल रिसाइडिंग दुबई में ये फियांसी नाम वगैरह है तो उसे छोड़ते हैं। तो इन्होंने प्लानिंग कर रखा था और मेटावर्स में नाइन मतलब उन्नीस मई को इन्होंने इस तरह से अपना जो शादी वगैरह है वो किया। The couple said the decision to tie, कि इनकी जो ये डिसीजन है मेटावर्स के अंदर में शादी करने की, ये लगभग तीन साल के बाद जो इन्होंने शादी किया था जॉर्जिया में, उसके तीन साल बाद ये वाली डिसीजन इन्होंने ली, क्योंकि इनकी जो शादी हुई उसमें बहुत सारी दिक्कत, बहुत तरह के नेशनलिस्ट वाली बहुत सारी प्रॉब्लम हुई थी जॉर्जिया के अंदर में। तो उसी से इनको ये ऐसा लगा कि क्यों ना हम लोग कुछ ऐसा सुविधा बना दें या ऐसा कुछ तरीका बना दें जिससे कि जो हमारी तरह की जो लोग हैं या जिसको प्रॉब्लम इतनी होती है उनको इतनी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े और वो मेटावर्स के जरिए क्या हो शादी कर ले। तो फिर इन्होंने सोचा कि हम लोग खुद एक टेस्ट रन करते हैं, हम लोग खुद इसका एक यूजर एक्सपीरियंस लेते हैं ताकि फिर हम दूसरों को इससे मदद पहुंचा सके या मदद कर सके, जब हमारे पास खुद का एक्सपीरियंस रहेगा कि हमने खुद मेटावर्स में शादी किया है। तो ये सब कुछ इनका रीज़न था।
अब इसके बारे में कुछ बताया जा रहा है कि कैसे कैसे, तो यहाँ पर देखो रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जो ब्लॉकचेन ग्रुप है, report by the blockchain group, कि जो कपल की वेडिंग हुई है और जो इसकी आउटपुट थी वो ओपन सी के द्वारा एक्वायर किया गया है N F T market place, जो कि है N F T market place. तो इनकी आउटफिट देख लो, एक्वायर्ड कर लिया गया है ओपन सी के द्वारा, जो कि आपको पता है एन एफ टी की मार्केट प्लेस है और काफ़ी बड़ी मार्केट प्लेस है। साथ ही साथ रिपोर्ट से ये पता चलता है कि 20 लोग जो है कपल के सबसे जो क्लोजेस्ट फ्रेंड्स होंगे वो इनको मेटावर्स में ज्वाइन कर सकेंगे। अब यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए इन्होंने बताया कपल ने कि will take exchanging vows, the report said soon to be husband and wife would go to a location in the metaverse for the after wedding party, कि मेटावर्स के अंदर में ही एक लोकेशन पर ये शादी के बाद वेडिंग पार्टी के लिए जाएगा लोग अपनी कसम वगैरह लेते हुए शादी के बंधन का। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर शादी वाली वही 2019 वाली बात बोली जा रही है। और उसके अलावा यहाँ पर इन्होंने बताया कि इन्होंने क्यों इस तरह का ये डिसीजन लिया मैरिज करने का, तो उसका फ्रेंड्स यहाँ पे वही है कि ये टेस्ट रन करना चाहते थे। यहाँ पर देखो तो कपल ने इस्टेब्लिश किया करने का प्लान भी बनाया है कि established their wedding planning company. इन्होंने सोचा है कि अपने खुद का वेडिंग प्लानिंग कंपनी बनाएंगे, जहाँ पर ये क्या करेंगे तो स्पेशलाइज करेंगे वर्चुअल वेडिंग के बारे में। द कपल होप्स टू, और ये आशा करते हैं कि ये यूज करें metaverse wedding experience as a test run. तो खुद ये यूज करना चाहते थे ताकि आगे जो अपनी वेडिंग प्लानिंग जो कंपनी वाली इनका जो प्लान है उस पर बाकी लोग को ये अगर बताएं तो खुद का एक्सपीरियंस उनसे साझा कर सके और उनको अच्छे से सब कुछ समझा सके। रिपोर्ट के मुताबिक इन्होंने कुछ भी सेरेमनी का जो इनकी खर्चा पानी था कॉस्ट, उसका कुछ भी इन्होंने रिवील नहीं किया, लेकिन रिपोर्ट का माने तो लगभग 800 डॉलर का खर्चा हुआ होगा, ऐसा रिपोर्ट का मानना है। अब हुआ है कि नहीं हुआ है ये कोई नहीं जानता। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स पहले वाली न्यूज़ को मैंने शादी वाला इतना लंबा इसलिए मतलब डिटेल में बता दिया कि कभी-कभी कोई न्यूज़ थोड़ी अलग हट के निकल जाती है, तो अलग काफ़ी न्यूज़ था और इंटरेस्टिंग था, तो मेरा भी मन था, क्यूरियोसिटी थी कि भाई देखा जाए कैसे कैसे शादी हुआ, कैसे कैसे क्या क्या इसका बेनिफिट है, क्या प्लान है। तो चलो फ्रेंड्स अब बातें करते हैं इस न्यूज़ पे। तो वियतनाम लॉन्चेज ब्लॉकचेन एसोसिएशन, इन्होंने लॉन्च की है blockchain association to conduct research and suggest regulations, ताकि ये क्या कर सके, रिसर्च को कंडक्ट कर सके और रेगुलेशंस के आ, मतलब बारे में सजेशंस प्रोवाइड कर सके। तो चलो अब थोड़ा सा डिटेल्स में बात करेंगे इसके बारे में। तो यहाँ पे देखो जो न्यूली एस्टेब्लिश्ड आपको ब्लॉकचेन एसोसिएशन, एसोसिएशन है, इनकी क्या एम है कि वियतनाम को ये हेल्प करे, प्रमोट करे यहाँ पर अपने डिजिटल इकोनॉमी को और position the country on the world's technology map, और वर्ल्ड के अंदर में अपने कंट्री को टेक्नोलॉजी के दुनिया पे एक पोजीशन दिला सके। The organisation looks to unite Vietnam's experts in the field. जो ऑर्गेनाइजेशन मतलब है ये क्या मतलब देखती है या उम्मीद करती है, ये चाहती है ये वियतनाम के जो भी एक्सपर्ट्स हैं उनको एकत्रित करने का इस फील्ड में।
And seek cooperation with blockchain communities, और साथ ही साथ जो ब्लॉकचेन कम्युनिटीज है उनसे ये कोऑपरेशन का भी आशा करती है, उम्मीद करती है। अराउंड द ग्लोब, ग्लोब मतलब कि पूरे वर्ल्ड से यहाँ पे बोला जा रहा है, जो ब्लॉकचेन कम्युनिटीज है इनकी कंट्री नहीं, अलग अलग कंट्री के भी जो ब्लॉकचेन कम्युनिटीज के लोग हैं उनसे ये उम्मीद करती है कि वो कोऑपरेट करें for the research and development of blockchain solution, ताकि इनकी जो रिसर्च है वो चालू रहे, इस पे स्टडी जो है चालू रहे, और साथ ही साथ जो ब्लॉकचेन सॉल्यूशंस के डेवलपमेंट है उस पे ये आशा करते हैं कि हमें कोऑपरेट किया जाए। साथ ही साथ इन्होंने खुद का ही एक ब्लॉकचेन एसोसिएशन टीम भी बना दिया है, जो कि क्या करेगा तो सजेशन देगा, स्टडी करेगा, रिसर्च करेगा और अपने कंट्री को हेल्प करेगा, ताकि ये टेक्नोलॉजी के दुनिया में, ये डिजिटल इकोनॉमी के दुनिया में एक अपना पोजीशन, एक अपना नाम बना सके। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो ये है आपको बिटकॉइन इथेरियम की टेक्निकल एनालिसिस की रिपोर्ट। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो बीटीसी है वो क्या है, तो फिर से थर्टी थाउजेंड डॉलर की जो लेवल है उसको क्रॉस कर दिया अपर साइड में, मतलब उस पर फिर से बन गया है। As week long consolidation continue, जैसा कि वीक का लंबा अगर कंसोलिडेशन पीरियड देखा जाए तो वो अभी भी जारी है। उसके बाद फ्रेंड्स अब थोड़ा सा आएंगे हम लोग नीचे और बात करेंगे यहाँ पे चार्ट पे। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा करूँगा जूम, और आप यहाँ पे देखो दो रेंज आप देख लो, एक ये है एक ये है, दोनों प्राइस रेंज है, और इसी दोनों के बीच में जो है मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। मार्केट जब क्रैश हुआ था, लगातार क्रैश होते हुआ आया, उसके बाद से यहाँ से फिर मान लो आप यहाँ से कंसोलिडेशन स्टार्ट हुआ, तीन दिन लगातार मार्केट पंप किया था, उसके बाद फिर रेड कैंडल, फिर ग्रीन कैंडल, फिर रेड कैंडल, फिर ग्रीन कैंडल, फिर रेड कैंडल, मतलब इसी तरह से मार्केट कंसोलिडेट कंसोलिडेट कर रहा है। और फाइनली जो थर्टी थाउजेंड का रेंज है आप यहाँ पे देखोगे कि कल का जो मार्केट है कंसोलिडेट करते हुए थर्टी थाउजेंड के रेंज के ऊपर ही बना रहा। तो चलो फ्रेंड्स अब ये रही ग्राफ। तो फ्रेंड्स मैं हमेशा बोलता हूँ कि ये जो ग्राफ वगैरह मैं न्यूज़ में दिखाता हूँ, इसकी ये जबकि ये स्क्रीनशॉट या जबकि ये लिया हो उस टाइम का ये ग्राफ है। तो यहाँ पर टाइम वगैरह देखो तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखो मई बीस का यहाँ पे टाइम जो पीरियड है, मतलब कल का ग्राफ है। तो इसलिए आप इसको ये मत समझना कभी कि जस्ट अभी की ये ग्राफ है, क्योंकि ये न्यूज़ के अंदर की जो एनालिसिस की रिपोर्ट है उसके अंदर से मैं दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे आओ तो इथेरियम का भी उसी तरह सेम टू सेम दिखने को मिलेगा आपको, तो आप इसे भी यहाँ पर देख सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स अब चलते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो जो सेक के चेयर आपको गेंसलर है, इन्होंने बड़ी, उन्होंने मतलब चेतावनी दी है, a lot of crypto tokens will fail following Luna. इनका कहना है कि luna को जिस, luna ने जिस तरह से मार्केट में कोलैप्स किया, luna जिस तरह से बर्बाद हुआ या गिर गया, उसी को फॉलो करते हुए उसी के तरह मार्केट में और भी बहुत सारे crypto coin हैं जो कि गिर जाएंगे, जिस तरह से luna और यूएसटी कोलैप्स हुआ। और ये बात किसने कहा, तो सेक के चेयर गेंसलर ने कही है। जैसा कि अगर मैं नीचे आऊँ तो ये पिक्चर में आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आप बात करेंगे थोड़ा सा डिटेल में, तो यहाँ पर देखो जो US securities and exchange commission है, इसके चेयरमैन है जिन्होंने ये बात कही है, गैरी गेंसलर, और इन्होंने वार्न किया है that a lot of crypto token, वही चीज़ें जो जस्ट मैंने अभी आपको बताई है, इन्होंने वार्न किया है कि बहुत यहाँ पे तो वार्निंग होगी। अब इन्होंने बोला है many crypto investors will get hurt. फिर इन्होंने बोला कि बहुत सारे crypto इन्वेस्टर्स हैं जो कि गेट हर्ट मतलब कि दुखी होंगे, क्योंकि जिस coin में जिसने, जैसे luna में ही जिसने इन्वेस्ट किया था, अगर luna गिरा होगा तो उनको तो भाई ज़मीन मतलब खिसक गया होगा। तो उसी तरह से इनका कहना है कि टेरा के तरह से जैसे यूएसटी के जैसे जो भी गिरेगी तो उस तरह से बहुत लोग हर्ट होने वाले हैं। अब कुछ बातें जो इन्होंने कहा है उसे थोड़ा सा देखेंगे। तो फ्रेंड्स इन्होंने अपना जो कॉन्सर्न है वेडनेसडे को दिया that more crypto investors will be harmed following the, तो ये सब मैंने बात पहले ही बता दी थी, इसे छोड़ते हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पे आओ, इसे करते हैं सबसे पहले तो हाईलाइट। उसके बाद से यहाँ पे देखो इन्होंने बोला I think of lot of this token we fail, कि इसमें से ज़्यादातर जो टोकन है वो फेल होगा। I fear that in crypto, मतलब crypto के अंदर में मुझे डर है कैसा होगा। There is going to be a lot of people hurt, और यहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं दुखी होने वाले हैं। And that will undermine some of the confidence in markets, और जो क्या करेगा तो जो मार्केट को लेकर लोगों का भरोसा है, जो लोगों का कॉन्फिडेंस है, उसको कमज़ोर करेगा। And trust in markets writ large, और जो मार्केट को लेकर ट्रस्ट है उसको भी कमज़ोर करेगा। तो फ्रेंड्स ये बात जो इन्होंने कहा है, मतलब ट्रस्ट कमज़ोर करेगा, कॉन्फिडेंस कमज़ोर करेगा, तो ये एक तरह से मान लो इनका खुद का ओपिनियन है, खुद का इन्होंने अपना सजेशन साझा किया है, लेकिन आप खुद भी एक तरह से सोच सकते हो कि ये बात एक तरह से सही है। अगर जिस तरह से luna गिरा, अगर कल होके कोई और भी coin गिर जाए, परसों होके एक और coin गिर जाए, तो कहीं ना कहीं crypto market से आपको जो अल्ट coin है, जो अल्टरनेटिव टोकन अल्टरनेटिव coin है, उनके ऊपर में जो भरोसा है वो डगमगा जाएगा और बहुत ज़्यादा अंदर में डर लगने लगेगा कि भाई हमने जिस coin में लगा कर रखा है वो तो अभी सही सलामत है, लेकिन कहीं कल वो तो नहीं गिर जाएगा। तो इस तरह की डाउट जो है आने लगेगी। और फिर से मैंने जो पहले बोल रखा है ट्रस्ट इशू, ये बहुत बड़ी चीज़ है। luna के बाद से ही luna ऐसा मतलब crypto market में मतलब एक तरह से कारनामा कर दिया कि जिसके बाद से ट्रस्ट इशू बन गया है। बड़ी बड़ी अथॉरिटीज, बड़ी बड़ी कंपनी, बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस, यहाँ तक कि गवर्नमेंट लोग जहाँ की crypto फ्रेंडली थी, जिन्होंने crypto को पूरा तरह से टैक्स फ्री करके रखा था, उनको रेगुलेशन करने की ज़रूरत नहीं थी, ऐसा उन्हें लगता था। पोर्टुगल भी टैक्स लेने की सोचने लगा, उसने भी रेगुलेशन के बारे में सोचने लगा। इस तरह से बहुत जगह बहुत तरह के स्टेप जो है गवर्नमेंट लेने लगी, जैसा कि luna ने अपना काम किया। क्यों? सेफ्टी पर्पस को देखते हुए, ताकि आगे फिर कुछ हो तो भाई कुछ बचने की आ, मतलब तरकीब हो या फिर कुछ काम बन सके। तो फ्रेंड्स अब यहीं पे अब इसके बारे में इन्होंने बहुत सारी बातें जो है डिटेल में बताई है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो लॉ मेकर आपकी है US US treasury secretary Janet Yellen, इन्होंने भी यूएसटी के कोलैप्स पे बोला while calling for increased regulations. तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने लास्ट वीक में ये बोला जिस तरह से यूएसटी का कोलैप्स हुआ कि रेगुलेशन स्टेबल coin के ऊपर में जो है उसको इंक्रीज करने की ज़रूरत है, मतलब उसको और स्ट्रिक्ट, उसको और टाइटन करने की ज़रूरत है, ताकि आगे से इस तरह की जो दिक्कतें ना आए, जिस तरह से टू crypto करेंसी जो थी वो कोलैप्स की, टेरा और आपको luna. तो उन्होंने क्या किया, तो जो भी आपको रेगुलेटर थे उनको सोचने पर मजबूर किया कि इस तरह की वो स्टेप लें ताकि जो भी आपको पहले से रेगुलेशंस हैं स्टेबल coin पे उनको और ज़्यादा कड़ा बनाया जा सके और ज़्यादा उसको स्ट्रिक्ट किया जा सके। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक और जो स्टेटमेंट है इसे देखेंगे, उसके ऐसा लगभग ये न्यूज हो गया। वैसे तो डिटेल में आएंगे तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी आपको, देख सकते हो यहाँ पे नीचे भी है।
तो चलो मैं इसे भी पहले हाईलाइट कर देता हूँ। इसे फ्रेंड्स थोड़ा सा आप देख लो कि यहाँ पे बोला जा रहा है you put all of the SEC's tax payer funded resource into crypto crackdowns, now you don't have the funds to do your actual job, so you are coming to Congress for more, you have got to be kidding me. ये थोड़ा राजनीति वाला बात हो गया, इन्होंने कौन बोला है। तो यहाँ पर देखो तो यूएस के रिप्रेजेंटेटिव जो टॉम एमर है, इन्होंने गेंसलर को ये बातें जो है ट्वीट की हैं। यहाँ पे we are really out out percent करके यहाँ पे बोला जा रहा है। और इन्होंने अब देखो तो यहाँ पर अब टाइम लगेगा ढूंढने में, तो इसे हम लोग छोड़ते हैं और आते हैं फ्रेंड्स ऊपर थोड़ा सा। इसे थोड़ा सा मैं करूँगा फिर से हाईलाइट, लगभग सभी जो स्टेटमेंट थे उसे हम लोग देख लिए हैं। They should move towards getting registered और you know we are going to the cop on the beat and we are going to bring the enforcement actions. अब ये किसने बात कहा है, इसे भी फ्रेंड्स सब ढूंढने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि पूरा आपका जो न्यूज़ है वो पढ़ेंगे हम लोग लाइन बाय लाइन, तब ये चीज़ें मिलेंगी। तो ओवरऑल जो फ्रेंड्स बात निकल कर आ रही है वो यही है कि इन्होंने जो कि चेयरमैन है आपको सेक के, इन्होंने बस ये बोला कि भाई जिस तरह से यूएसटी और luna गिरी है उस तरह से आगे चलकर और भी crypto जो टोकन्स है वो गिरने वाली है। और ये ऑब्वियस है, अगर और भी crypto coin सच में गिरती हैं आगे चल के फ्यूचर में, कभी भी गिरती हैं नहीं गिरती मुझे भी नहीं पता, लेकिन अगर ऐसा होता है तो जिसके पास भी वो crypto की होल्डिंग होगी वो तो हर्ट होगा, ये डेफिनेटली है। तो चलो फ्रेंड्स, अब मुझे नहीं लगता और कुछ ज़्यादा अभी फिलहाल टाइम पर न्यूज़ है मार्केट में, तो अभी के लिए इतना ही। तो अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।